तो स्वागत आपका हमारे न्यूज यूटिब चैनल में और इस वीडियो आपके लिए बहुत ही खास होने वाली है जिहां दोस्तों हमारे लाखो करमचरी और पैंसन बोग्यों के लिए तीन बड़े तोफेत त्यार किये गए हैं जिहां दोस्तों ये कहें कि सरकार ने आप जो आने वाला महिना है बड़ी सोगात लेकर आएगा तीन बड़ी गोशनाई हो चुकी है और हम आपको इस वीडियो के मादम से डिटेल से बताएंगे सरकार का क्या फैसला है तो बिना किसी देरी के हम वीडियो को स्टाट करते हैं दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल पर फर्स टाइम विजिट किया तो चैनल को सस्क्राइब करना ना भूले और बैल आइकन को भी जुरूर्द वे जो भी नूज आती है उसका नोटिफिकेशन आपके पास तुरहंत पुम्स के तो आए दोस्तों हम बिना किसी देरी के आप वीडियो को स्टाट करते हैं डिटेल से बताते हैं तीन बड़े ऐलान कर रहे हैं केंदर सरकार के करमचरे को इस महिने में ट्रिपल बोनस मिल सकता हैं याने कि एक महँगाई बते में बड़ोतरी के बारे में दूसरा 18 मीने के डिए आरेर के बुकतान के समद में और तुसरा प्रोविडेंट फंड पर ब्याच के समद में हम बाते कर रहे हैं जिहां दोस्तों इसमें आप जो सभी क्रामचारी को डिटेल से बताते हैं कि जुलाई में महेंगाई बत्ते में 6% की बड़ोतरी हो सकते हैं यानि कि जो क्रामचारी को महेंगाई बत्ता 34% के हिसाब से मिल रहा है 6% की बड़ोतरी होने के बाद दोस्तों जो हमारे क्रामचरी का महेंगाई बता 4 पर पहुंच जाएगा यानि की 40 फिजदी की दर से उनको महेंगाई बता दिया जाएगा जो सरकार 31 जुलाई को महेंगाई बते में बड़ोतरी की कोशना कर सकती है और ये केवल जो सुरुवाती अठिकले हैं और क्रामचारे को इस पर अधिकारिक ब्यान का इंतिजार करना होगा मंतराले की नविंतम रिपोर्ट के नुसर माई के लिए जो AICP जो फिगर से 139 पर है जो निश्ची रूप से संकित दे रहा ही D.A. अपिक्षा से अधिक होगा यानि की 6% को बडोतरी होगी लाखो क्रामचारे के खाते का जो बकाया D.A. अगस्त में दे सकती है सरकार दरसल केंद्रिय क्रामचारे लगाता जनुर 2020 से जून 2021 सरकार से D.A. रोकने रोके जाने की मांग कर रहे हैं इससे पहले कई बार खबरे भी आये थी कि सरकार क्रामचारे के खाते में बकाया D.A. के दो लाख रूपे डालने जारी लेकिन सरकार ने हर बार इसे इनकार कर दिया और करामचारे को इंतजार आज भी जारी है हम आपको बताते कि सरकार केंद्रिक करामचारे के खाते में डेड़ लाख रूपे एक मुक्त डालने की तियारी कर रही है अगली जो हम बताते हैं 18 मेने जो पेंडिंग डिये एरियर है जी हाँ दोस्तो इसके बार में फिर जोर पकड़ लिया है ताजया रिपोर्ट यही निकल कर आ रहे है कि जनुवर 2020 और जून 2021 तक डिये एरियर जो 18 मंस के बुकतान के मुद्दे पर जल्द ही विचाल कर सकती है केंदर सरकार के करामचारी को अपने खाते में एक बार में डेड़ लाख रुपे का बकाया आने की उमीद नहीं छोड़ने चाहिए डिये एरियर की रासी करामचारी के वितन, बैंड और सरचना पर निर्वर करती है करामचारी के जो बैठक होने वाले हैं डियो पीटी और जेस्यम की बैठक जिसमें करामचारी के डिये बकाया भुकतान पर चक्चा होगी और इस बैठक में डिये में बडोतरी पर एलान होने की उमीद है हम आपको बताते कि फिलाल 14% के हिसाब से डिये का बुक्तान है लेकिन AICP आखड़ों के मुताबिक जुलाई में डिये में 5-6% की बडोतरी हो सकती है कोविंट के चलते सरकार ने क्रामचरियों के 18 मेने की डिये अरियर पर रोक लगा दी थी इसके बाद कई बार क्रामचरियों का डिये बड़ाया गया लेकिन अभी तक बकाया नहीं मिला तो क्रामचरियों को दोस्तों उमीद है कि सरकार जल्द है उसका बकाया जो बुक्तान कर देगी हालांकि अभी तक जो डिये बुक्तान और बडोतरी पर सरकार की ओर से कोई जो अधिकारिक ब्यान तो नहीं हाया और हम आपको बता दे कि क्रामचारी की उसकी जो सैलरी बेंट की हिसाब से डिये अरियर मिलेगा केंदरिया नियासी पोर्ड एपिएफ के वितिये वरह 2021 के लिए संदेशों के खातों में एपिएफ संचय पर जमा करने के लिए 8.10% बर्षिक ब्याज की दर की स्पारिस की थी ब्याज दर को अधियरिक रूप से सरकार राजपतर में अधिस उचित किया गया था जिसके बाद एपिएफ जल्द ही अपने गराकों के खाते में ब्याज दर जमा करना सुरू कर देगी एपिएफ ओ, हर साल पिएफ इंट्रेस्ट रेट की घोशना करती है, केंदर सरकार के करामचारे को एक बार फीर अच्छी खवर मिल सकती है और इसमार्ट डिये में वुर्ति के साहल सरकार 18 मय के अर्षिक बकाई पर भी निरन ले सकती है, दरसल केंदरी करामचारे लंबे स जुरूर करें सिस्क्राइब करें और ज़्याद से ज़्याद अपने फ्रेंज के साथ शेड़ जरूर करें तो मिलते हैं जल्द ही बड़े अपडेट के साथ तब तक के लिए आप सभी को हमारी और से जैहिन जैजवान जैखिसान